पढ़ने के लिए भारत से यूए गया दिल्ली का ये शक्स ऐसा कारोबारी बना हेलो फ्रेंज फागते आपका हमारे यूट्यूब चानल जीत बक्की पर जहां आज हम आपको एक ऐसी शक्सियत से मिलाने वाले हैं जो पढ़ाई के सिलसिले में गए थे विदेश और आज अपने कारोबारी समराज्य के चलते सबको कर दिया है है रान अगर आप भी जानना चाते हैं इनके बारे में दो विरो का एंड मिस ना करके विडियो को लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब करतें आज हम आपको प्रतीक सुरी से मिलवाने जा रहे हैं जो एक प्रेरक व्यक्ति हैं वो किसी उधोग घराने से नहीं आते बलकि अपनी महनत और लगन से एक अरब डॉलर से जादा की कामपनी के संस्थापक अध्यक्ष और CEO बन गए हैं सुरी का जन्म भारत में हुआ था साधारन शुरुवात से उन्होंने अवसाधारन सफलता हासिल की द्रिट संकल दूर दर्शिता और उधम शीलता की भावना से प्रेरित होकर उन्होंने मेसर ग्रूप की स्थापना की थी तो चली ही जानते हैं इनकी सफलता की कहानी आज हम आपको ऐसे शक्स से मिलाएंगे जो एक सेल्फ मेड बिलियनर है वो किसी उधोग घराने से तालुक नहीं रखते उन्होंने जो कुछ भी पाया है खुद हासिल किया उनका नाम है प्रतीक सुरी उनकी सफलता की कहानी द्रेटसं का दूर दिर्शिता और उधम शीलता की भावना की ताकत को दर्शाता है उनका जैनम भारत में हुआ था इस युवग ने साधारन शुरुवात से लेकर दिगज, टेकनोलोजी, यूनिकॉन, मेशर, ग्रुप का नत्युत करने तक आसाधारन यादरा की है यह आफरिका और दुवई में इस्थित एलेक्ट्रोनिक्स निर्माता कमपनी है प्रतिक सुरी उसके संस्थापक चेर्मेन और सीयो है यहां उनकी कारोबारी यातरा के बारे में जानते हैं प्रतिक सुरी राजधानी दिल्ली से तालूक रगते हैं उन्होंने मॉडन स्कूल, बारा खंबा रोड से अपनी स्कूली सिक्षा पूरी कीती साल 2006 में वो नई दिल्ली से विटिस पिलानी दुबई में मैक्ट निकल इंजिनियरिंग की पढ़ाई करने के लिए संग्त अरब अमिराद चले गए इसी दोरान इन्हें दो महत्पूर्ण बातों का ऐसास हुआ इन्होंने उनके करियर का रास्ता तयार किया वो यूए की अवादी में अपार विवित्ता दे कर चकित थे इससे लगबग 200 अलग-अलग देशों के लोग थे ऐसे व्यविस्सिक समुदाय का हिस्सा होने से उन्हें अपने देश की सीमाओं से परेव मौजूद बेशुमार मौकों का भी एहसास हुआ इस नए ज्यान से प्रतीक सूरी ने अपना खुद का व्यवसाय स्थापित करना शुरू कर दिया 2012 में उन्होंने मैसर की नीव रखी ये कंपनी सस्ते और हाई क्वालिटी के कंजूमर इलेक्ट्रोनिक्स प्रोडक्स का उत्पादन करती है नए रुजानों के बारे में सूरी की गहरी समझ और जटिल बेश्विक आपृती स्रिंकला के प्रवंधन में उनके कौशल ने मैसर को अफरीकी बजार में जल्दी से अपनी उपस्तिती स्थापित करने में सक्षम बनाया शूरी ने अफरीकी बजार को समझते हुए प्रोडक्त पेश्ट किये उनकी समर्पित प्रयाज की कारण मैसर ने अफरीका में सफलता प्राप्त की कामपनी के प्रामुख प्रोडक्त स्मार्ट टैलिविजिन को अफरीकी ग्रहकों ने हाथो हाथ लिया इसके चलते मैशर ने पूरे शेत्र में 8 लाग से जादा यूनिटे बीची सूरी आफ्रीकी इंफ्रेंक्षर और प्रतिवा में निवेश करके मैशर के विकास को आगे बढ़ा रहे हैं इसके अलावों महादीब के व्यापक आर्थिक और समाजिक परिवर्दन में भी योगदान दे रहे हैं मेशर के आगे बढ़ने के साथ प्रतीक शूरी महत्वकांग्षी उद्मियों खास कर उभरते बजारों के उद्मियों के लिए आदर्श के रूप में उब रहे हैं भारत में अपनी साधारन शुरुवात से लेकर एक अरब डॉलर से जाधा के टेकनोलोजी यूनिकॉन के सीर्ष पर पहुँचने तक प्रतीक सूरी की कहानी इस बात का शांदार उधारन है कि दूर दृष्टी और दृष्शंकल और इनोवेशन की निरत दर्खोस के जरिय क्या हासिल नहीं किया जा सकता तो ये थी अमारी आज की विरो आई होप ये विडियो आपको पसंद आये हो अगर विडियो पसंद आये है तो विडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब कर दीजे